तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग ईपीएस यानी इंटरप्रेन्योरशिप क्लास ट्वेल्थ की 20 यानी 20 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यदि आप आज की इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप लोगों को फाइनल की परीक्षा में 30 मार्क्स यानी 30 नंबर गारंटी मिलेंगे। सो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए जिससे आपके दोस्तों को भी फायदा हो सके। और यदि आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे हमारी हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उन वीडियोज़ को सबसे पहले देख सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज की इस वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन है यानी पहला क्वेश्चन, अवसर बोध के तत्व बताइए। अवसर बोध के तत्व बताइए। State the factors of sensing the opportunities, यानी अवसर बोध के तत्व बताइए। तो आंसर आप लोगों को लिखना होगा, अवसर बोध के विभिन्न गुण अग्रलिखित हैं, मतलब कि अवसर बोध के विभिन्न तत्व निम्नलिखित है या फिर अग्रलिखित है। पहला क्या होगा, समझ की शक्ति, दूसरा परिवर्तन पर नज़र, तीसरा प्रतियोगियों की जानकारी और चौथा जानकारी का संग्रह एवं विश्लेषण, पांचवा नव प्रवर्तनीय गुण। ठीक है, अवसर बोध के तत्व है समझ की शक्ति, परिवर्तन पर नज़र, प्रतियोगियों की जानकारी, जानकारी का संग्रह एवं विश्लेषण और पांचवा क्या है तो नव प्रवर्तनीय गुण। ये क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो इसको याद जरूर रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखिए हम लोगों का दूसरा नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन टू, अवसर कितने प्रकार के होते हैं? What are the kinds of opportunities, यानी अवसर जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो आप लोगों को आंसर लिखना होगा, सामान्य तौर पर अवसर दो प्रकार के होते हैं। सामान्य तौर पर अवसर कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन? तो पहला होगा पर्यावरण में विद्यमान अवसर, existing opportunities in the environment, यानी पर्यावरण में विद्यमान अवसर, और दूसरा निर्मित अवसर, क्रिएटेड अपॉर्चुनिटीज। अवसर कितने प्रकार के होते हैं तो अवसर दो प्रकार के होते हैं। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी पूछा जाएगा कि अवसर कितने प्रकार के होते हैं, तो अवसर दो प्रकार के होते हैं, पर्यावरण में विद्यमान अवसर और निर्मित अवसर। तो चलिए हम लोग इसको डिफाइन कर लेते हैं कि पर्यावरण में विद्यमान अवसर किसे कहेंगे और निर्मित अवसर किसे कहेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं पर्यावरण में विद्यमान अवसर, कुछ अवसर ऐसे होते हैं जो पहले से ही मौजूद होते हैं। कुछ अवसर ऐसे होते हैं जो पहले से ही मौजूद होते हैं, जैसे कागज़, कपड़ा, जूता आदि का कारखाना स्थापित करके इसी पुरातनता में कुछ नवीनता लाना। कुछ अवसर ऐसे होते हैं जो पहले से ही मौजूद होते हैं, उसे पर्यावरण में विद्यमान अवसर कहा जाता है, जैसे कागज़, कपड़ा, जूता आदि का कारखाना स्थापित करके इसी पुरातनता में कुछ नवीनता यानी कुछ नई चीज़ को लाना। और हम लोग देखते हैं कि निर्मित अवसर, क्रिएटेड अपॉर्चुनिटी किसे कहेंगे।
तो निर्मित अवसर ऐसे अवसर पहले से मौजूद नहीं होते हैं, बल्कि ये उपभोक्ताओं की रुचि, फैशन, तकनीकी परिवर्तन, परिस्थिति के अनुसार नित्य नए नए रूप में जन्म लेते रहते हैं। जैसे सूचना तकनीकी में विकास के चलते टेलीविज़न, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर आदि के क्षेत्र में नए नए उपकरणों का कारोबार, ठीक है। और आगे देखिए हम लोगों का तीसरा number question, question number three, साहसिक कार्य का परावर्तन क्या होता है? What is promotion of a venture. साहसिक कार्य का परावर्तन जो होता है वो क्या होता है? तो इसका आंसर होगा, परावर्तन एक विशेष व्यावसायिक उपक्रम के निर्माण की प्रक्रिया होती है। वास्तव में जो व्यक्ति उपक्रम या साहसिक कार्य के निर्माण में भाग लेते हैं उनकी क्रियाओं का योग ही परावर्तन कहलाता है। क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा कि साहसिक कार्य का परावर्तन क्या होता है, तो आप लोगों को आंसर में लिखना होगा कि परावर्तन एक विशेष व्यावसायिक उपक्रम के निर्माण की प्रक्रिया होती है। वास्तव में जो व्यक्ति उपक्रम या साहसिक कार्य के निर्माण में भाग लेते हैं उनकी क्रियाओं का योग यानी जोड़ ही जो है परावर्तन कहलाता है, यानी प्रमोशन कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए हम लोगों का चौथा number question, question number four, वातावरण या पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? What do you mean by environment. What do you mean by environment यानी वातावरण अर्थात पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर होगा वातावरण या पर्यावरण यानी वातावरण अनेक घटकों का समूह है जिन पर संस्था का कोई नियंत्रण नहीं होता है तथा वातावरण संस्था की कार्य प्रणाली को भी प्रभावित करता है। क्या करता है? तो वातावरण जो है वो अनेक घटकों का समूह है जिन पर संस्था का कोई नियंत्रण नहीं होता है, कोई कंट्रोल नहीं होता है तथा वातावरण संस्था की कार्य प्रणाली को भी प्रभावित करता है। यह विभिन्न आर्थिक, सामाजिक, प्रौद्योगिक और वैज्ञानिक दशाओं का योग है जिसके अंतर्गत व्यवसायिक कार्य करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का पाँच number question, question number five, पर्यावरण कितने प्रकार के होते हैं? पर्यावरण जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? What are the main kinds of environment. पर्यावरण कितने प्रकार के होते हैं? तो आंसर होगा पर्यावरण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन? तो पहला होगा आंतरिक पर्यावरण, इंटरनल एनवायरनमेंट, दूसरा बाहरी पर्यावरण, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। पर्यावरण कितने प्रकार के होते हैं? तो पर्यावरण दो प्रकार के होते हैं। ये आपका objective types question and subjective type question दोनों में पूछा जाएगा। तो पर्यावरण जो है दो प्रकार के होते हैं, आंतरिक पर्यावरण और बाहरी पर्यावरण, internal environment and external environment. चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का पांच number question, question number five, सूक्ष्म वातावरण से आप क्या समझते हैं? What do you understand by micro environment. सूक्ष्म वातावरण से आप क्या समझते हैं? तो आंसर होगा सूक्ष्म वातावरण माइक्रो एनवायरनमेंट सूक्ष्म वातावरण में उन शक्तियों का वर्णन होता है जिनसे कंपनी के ग्राहकों को प्रभावित किया जाता है। ये शक्तियाँ बाहरी होती है परंतु कंपनी की बाजार व्यवस्था को प्रभावित करती है। इन शक्तियों में माल की पूर्ति देने वाले मध्यस्थ, प्रतियोगी, ग्राहक तथा जनता आती है। साधारणतया इन घटकों को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। ये घटक सूक्ष्म शक्तियों की अपेक्षा अधिक प्रभावी होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का छः नंबर क्वेश्चन, बाजार वातावरण से आप क्या समझते हैं? What do you mean by market environment. बाजार वातावरण से आप क्या समझते हैं? What do you mean by market environment. तो आंसर आपको लिखना होगा, वस्तुतः विपणन के कार्य एक निश्चित वातावरण में संपादित किए जाते हैं। विपणन क्रियाओं को करते समय विपणन बाजार की भली भांति पहचान कर लेनी चाहिए। विपणन मिश्रण भी एक निश्चित वातावरण में ही किया जाता है। विपणन अपने वातावरण के सभी घटक भी वेतन प्रबंध को नियंत्रित नहीं कर सकते। क्वेश्चन को फिर से सुन लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बाजार वातावरण से आप क्या समझते हैं? What do you mean by market environment. तो आंसर होगा, वस्तुतः विपणन के कार्य एक निश्चित वातावरण में संपादित किए जाते हैं। विपणन क्रियाओं को करते समय विपणन बाजार की भली भांति पहचान कर लेनी चाहिए। विपणन मिश्रण भी एक निश्चित वातावरण में ही किया जाता है। विपणन अपने वातावरण के सभी घटक भी वेतन प्रबंध को नियंत्रित नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ वेतन नहीं होगा, यहाँ होगा विपणन प्रबंध को नियंत्रित नहीं कर सकते। चलिए आगे देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का सात नंबर क्वेश्चन, एक अच्छी पूर्व अनुमान पद्धति की क्या कसौटी है? What is the criteria of a good forecasting method. एक अच्छी पूर्व अनुमान पद्धति की क्या कसौटी है? तो आंसर देखिए, एक अच्छी पूर्व अनुमान पद्धति की निम्न कसौटी है। पहला देख लीजिए मितव्ययिता, दूसरा सामयिक अनुरक्षण, तीसरा शुद्धता, चौथा उपलब्धता और पांचवा सरलता एवं धारणा की सुगमता। और नेक्स्ट हम लोगों का आठ number question, question number eight, उत्पाद या सेवा का चुनाव करते समय ध्यान देने योग्य बातों को बताएँ। State factors to be considered while selecting a product और सर्विस, यानी उत्पाद या सेवा का चुनाव करते समय ध्यान देने योग्य बातों को बताएँ। तो आंसर होगा, व्यवसाय या सेवा का चुनाव करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए। कौन-कौन सा बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए? तो पहला बाजार का निर्धारण, दूसरा व्यावहारिकता, तीसरा उत्पादन लागत, चौथा प्रतियोगिता, पांचवा कच्चे माल की उपलब्धता, छठा तकनीकी पहलू और सातवां लाभ की संभावना। इन सभी बातों का ध्यान रखना चाहिए।
आगे देखिए हम लोगों का नौ number question, question number nine, किसी नए उपक्रम की स्थापना की प्रक्रिया कब प्रारंभ होती है? When does the process of establishment of a new enterprise begins, यानी किसी नए उपक्रम की स्थापना की जो प्रक्रिया है वो कब प्रारंभ यानी कब शुरू होती है। तो इसका आंसर होगा किसी नए उपक्रम की स्थापना की प्रक्रिया उसी समय प्रभाव प्रारंभ हो जाती है जब उद्यमी में कोई व्यवहार्य विचार उत्पन्न हो जाता है। उसे चाहिए कि वह व्यवसाय की लाभदायकता का विश्लेषण कर लें एवं व्यवसाय में सन्निहित जोखिम एवं आवश्यक पूंजी इत्यादि का भी विश्लेषण कर लें, तभी उपक्रम की स्थापना करें। आगे देखिए हम लोगों का दस number question, question number ten, क्या एक उद्यमी परिवर्तन का प्रतिनिधित्व होता है? Is entrepreneur और an industrialist representative of a change, क्या एक उद्यमी जो है वो परिवर्तन का प्रतिनिधि होता है? तो आंसर होगा हाँ, एस, एक उद्यमी परिवर्तन का प्रतिनिधि होता है। लगातार शोध कार्य विकास क्रियाओं पर संस्था में आविष्कार को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। आविष्कार बाजार में पूर्णता की स्थिति को सृजित करता है जिससे बिक्री एवं लाभ दोनों में वृद्धि होती है। क्वेश्चन को सुन लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि क्या एक उद्यमी परिवर्तन का प्रतिनिधि होता है? तो आंसर होगा हाँ, होता है। एक उद्यमी परिवर्तन का प्रतिनिधि होता है। लगातार शोध कार्य विकास क्रियाओं पर संस्था में आविष्कार को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। आविष्कार बाजार में पूर्णता की स्थिति सृजित करता है जिससे बिक्री एवं लाभ दोनों में वृद्धि होती है। आगे देखिए हम लोगों का ग्यारह नंबर क्वेश्चन, रणनीति को परिभाषित करें, डिफाइन स्ट्रेटेजीज, रणनीति को परिभाषित करें। तो आंसर होगा रणनीति की महत्ता को स्वीकार करते हुए बिल बोल्टन एवं जॉन थॉम्सन का कहना है कि रणनीतियां वे हैं जिन्हें उपक्रम तैयार करती है, यह वैसी राय है जिस पर वह चलती है तथा यह वह निर्णय है जिसके द्वारा यह सफलता के एक निश्चित स्तर तक पहुंचती है। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का बारह number question, question number twelve, व्यवसाय की सामान्य योजना का निर्माण आप कैसे करेंगे? How will you formulate general plan of business, यानी व्यवसाय की सामान्य योजना का निर्माण आप कैसे करेंगे? तो आंसर होगा व्यवसाय की समग्र योजना का निर्माण करने से पूर्व एक उद्यमी को उत्पादन नियोजन, संयंत्र लागत नियोजन, वित्तीय नियोजन, संगठनात्मक नियोजन एवं विपणन नियोजन पर विचार करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हम लोगों का तेरह नंबर क्वेश्चन, नियोजन के उद्देश्य बताइए, स्टेट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ प्लानिंग, यानी नियोजन के उद्देश्य बताइए। तो आंसर होगा पहला नंबर भावी कार्यों में निश्चितता, दूसरा पूर्व अनुमान लगाना, तीसरा निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति, चौथा प्रतिस्पर्धा पर विजय प्राप्त करना, पांचवा प्रबंध में मितव्ययिता, छठा साम्य व समन्वय की स्थापना और सातवां भावी जोखिम में कमी।
यहाँ देखिए हम लोगों का 14 नंबर क्वेश्चन, व्यावसायिक नियोजन क्या है? What is business planning? व्यावसायिक नियोजन क्या है? तो आंसर होगा, नियोजन किसी कार्य को करने से पूर्व सोच विचार करने एवं सर्वोत्तम विधि के चयन करने की बौद्धिक प्रक्रिया है। भविष्य के गर्भ में झांक कर सर्वोत्तम वैकल्पिक कार्यपथ का चयन करना ही व्यावसायिक नियोजन कहलाता है। यहाँ देख सकते हैं हम लोगों का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 यानी 15, परियोजना क्या है? What is project? परियोजना जो होता है वो क्या होता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके फाइनल एग्जाम के लिए। तो परियोजना क्या है? What is project? तो आंसर होगा, परियोजना जटिल, परस्पर संबंधित एवं अनुक्रमिक कार्यों का एक समूह है जिसे निश्चित जिसे निश्चित समय सीमा एवं बजट तथा विशेष विवरणों के अनुसार पूरा किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों का 16 नंबर क्वेश्चन, परियोजना चक्र के तत्व क्या है? What are the elements of project cycle? परियोजना चक्र के तत्व क्या है? तो आंसर होगा, परियोजना चक्र के तत्व निम्न है। पहला, परियोजना की पहचान करना, दूसरा परियोजना की तैयारी करना, तीसरा परियोजना का आकलन करना, चौथा परियोजना को कार्यान्वित करना एवं पांचवा परियोजना का मूल्यांकन करना। आगे देख सकते हैं हम लोगों का 17 नंबर क्वेश्चन, परियोजना चक्र किसे कहते हैं? What is project cycle? यानी परियोजना चक्र जो होता है वो किसे कहा जाता है? तो आंसर लिखना होगा, परियोजना चक्र एक प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत परियोजना की पहचान, परियोजना की तैयारी, परियोजना का आकलन, परियोजना का कार्यान्वयन एवं परियोजना का मूल्यांकन करना शामिल होता है। और फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने एपीएस और अकाउंटेंसी, बीएसटी, इकोनॉमिक्स, हिंदी और इंग्लिश की पूरी किताब का निचोड़ वाली वीडियो, यानी पूरी किताब का निचोड़ करके जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अब तक पूछे जा चुके हैं, यानी बार-बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन का वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए। या फिर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, यानी पूरा देखिए, और पूरा देखने के बाद अंत में यानी लास्ट में आपको इस बॉक्स में जो है निचोड़ वाली वीडियो मिल जाएगा, तो उसे आप जरूर देखिएगा, क्योंकि वो वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। यानी उसमें हम लोग पूरी किताब का निचोड़ करके जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है उनका निचोड़ करके मैंने वीडियो बनाया था, जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगी। ये फिक्स है, गारंटी है, तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं 18 नंबर क्वेश्चन, संसाधन क्या है? What is resources? संसाधन क्या है? What is resources? तो आंसर होगा यानी उत्तर, संसाधन का अर्थ उस माध्यम से होता है जो व्यक्ति के कार्य निष्पादन के लिए आवश्यक होते हैं। संसाधन के अभाव में किसी भी उपक्रम की स्थापना मात्र कल्पना बनकर रह जाती है। यह संसाधन सर्वत्र किसी न किसी रूप में व्याप्त है। संसाधन क्या है? तो संसाधन का अर्थ उस माध्यम से होता है जो व्यक्ति के कार्य निष्पादन के लिए आवश्यक होते हैं। संसाधन के अभाव में किसी भी उपक्रम की स्थापना मात्र कल्पना बनकर रह जाती है। यह संस्था सर्वत्र किसी न किसी रूप में व्याप्त है।
यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों का 19 यानी 19 नंबर क्वेश्चन, ठीक है, संसाधनों के विभिन्न प्रकार क्या है? What are the, sorry यहाँ वेरियस होगा, V A R I O U S, यानी what are the various kinds of resources, संसाधनों के विभिन्न प्रकार क्या है? What are the various kinds of resources. तो आंसर होगा पहला नंबर भौतिक संसाधन, दूसरा तकनीकी संसाधन, तीसरा मानवीय संसाधन एवं चौथा वित्तीय संसाधन। अगर आप लोगों को ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाए कि संसाधन कितने प्रकार के होते हैं तो आप लोगों का जवाब क्या होगा, यानी संसाधन जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तो आप लोग कमेंट में जरूर आंसर करें, क्योंकि मैं बता चुका हूं यहीं पे। तो आप लोगों को अगर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाए, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में कि संसाधन जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, यानी संसाधन के कितने प्रकार हैं या संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, तो आप लोगों का आंसर क्या होगा, 1, 3, 5 या फिर 4। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए आगे देखते हैं और नेक्स्ट हम लोगों का देख सकते हैं 20 नंबर क्वेश्चन, अनुपात को परिभाषित कीजिए, डिफाइन द रेशियो. अनुपात को परिभाषित कीजिए, डिफाइन द रेशियो. तो आंसर होगा आर एन एंथोनी के शब्दों में अनुपात साधारणतया एक संख्या को दूसरी संख्या के संदर्भ में प्रकट करना है, यह एक संख्या को दूसरी संख्या से भाग देकर ज्ञात किया जाता है। तो फ्रेंड्स इस 20 सब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आपको कितने सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर याद हो चुका है या फिर पहले से पता था, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और यहाँ पे जो वीडियो अभी आपको दिख रही है इस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए, क्योंकि ये आपके फाइनल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और हम लोग डेली लाइव करते हैं शाम 7 बजे, तो आप लोग लाइव से जरूर जुड़िएगा।